Welcome to study battle. आज हम लोग देखेंगे खनिज संसाधन से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुआ है, सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे भारतीय भूगोल के। ठीक है, तो भारतीय भारत के परिप्रेक्ष्य में सारे क्वेश्चन को देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं शैल तंत्र। शैल तंत्र के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त राख तंत्र है। सबसे महत्वपूर्ण जो खनिज युक्त राख तंत्र है वो है धारवाड़ तंत्र, धारवाड़ तंत्र। ठीक है, और ये शिलाएं जो है अत्यधिक क्या होती है, धात्विक होती है। धातुओं का मात्रा इसमें ज़्यादा पाया जाता है, जिसमें हो गया सोना हो गया, लोहा हो गया, मैग्नीज हो गया, अभ्रक हो गया, कोबाल्ट हो गया, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा, ये सब ये सब पाया जाता है धारवाड़ तंत्र में, खासतौर से खनिज युक्त राख तंत्र। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का महत्वपूर्ण या प्रमुख स्रोत है? और इसमें क्या है राइट आंसर होगा, जो प्रमुख स्रोत है वो धारवाड़ ही है। नेक्स्ट है, विंध्य शैलों में बृहद भंडार, वृद्ध विंध्य शैलों में बृहद जो भंडार है पाए जाते हैं, किसका पाए जाते हैं, चूना पत्थर के। और भारत के खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार दक्षिण पूर्व में पाए जाते हैं। इसके अलावा कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु में से वह राज्य जिसमें खनिज संसाधनों की सर्वाधिक संपन्नता होती है, कर्नाटक में सर्वाधिक संपन्नता होती है। ठीक है, और इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोंडवाना शैल समूह भारत का पंचानवे परसेंट कोयला प्रदान करता है और इसका कारण क्या है, कारण क्या है इसका अधिकांश जो लौह धात्विक और अलौह धात्विक खनिज है धारवाड़ शैल समूह से संबंधित हैं। दोनों कथन सही है इसका। ये यूपीपीसीएस के मेंस एग्जाम में क्वेश्चन को आया हुआ है क्वेश्चन। ठीक है, 2007 में क्वेश्चन को आया, क्वेश्चन आया हुआ है। इसके बाद देखते हैं धात्विक खनिज से रिलेटेड क्वेश्चन, जिसमें पहला है लौह अयस्क। देखिए लौह अयस्क नाम से पता चल रहा है लोहा से कुछ रिलेटेड बात होगा। भारत में जो भी लौह अयस्क है या लौह अयस्क प्रमुख जो है सब धारवाड़ शैल तंत्र में पाया जाता है। हम लोग पहले ही डिस्कस कर लिए थे, धारवाड़ शैल तंत्र में लोहा सोहा सब पाया जाता है। अब भारत में लौह जो लौह अयस्क के उत्पादक के प्रमुख जो चार केंद्र हैं उसमें से आ गया आपका झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ऐसे करके तो चार केंद्रों में बांटा गया है। एक उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी में झारखंड, उड़ीसा आ गया। मध्य भारत में अगर बात किया जाए तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र आ गया। और अगर प्रायद्वीपीय भारत की बात किया जाए तो उसमें कर्नाटक, गोवा, अन्य में थोड़ा थोड़ा पाया जाता है आंध्र प्रदेश में, कुछ राजस्थान एरिया में, ऐसे करके। ठीक है, और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आ, आता है लोहे के अयस्क के विषय में आ सकता है, लोहे के कितने अयस्क हैं, तो इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है। तो देखते हैं क्वेश्चनों को डिस्कस करते हैं। भारत में भौमिकी शैल तंत्र शैल क्रमों में लौह अयस्क का जो समृद्ध भंडार पाया जाता है धारवाड़ क्रम में। नेक्स्ट है उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड एवं पंजाब में से वह भारतीय राज्य जहां लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है, पंजाब में लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है। और देखिए राजस्थान की नाथरा की पाल क्षेत्र में पाया जाने वाला जो खनिज है नाथरा की पाल में लौह अयस्क पाया जाता है।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है बैलाडीला, बैलाडीला खान जो है संबंधित है लौह अयस्क से। भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है बैलाडीला खान। बैलाडीला खान जो है सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है, ठीक है। बैलाडीला खान है कहाँ पे? छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में स्थित है बैलाडीला खान, ठीक है। यहाँ पे देखो बैलाडीला खान में हेमेटाइट लौह अयस्क का खनन किया जाता है और हेमेटाइट को आपको पता है यह उच्च क्वालिटी का लौह अयस्क होता है हेमेटाइट। और हेमेटाइट देखिए छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। इसके अलावा झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र वहाँ पे भी कुछ मात्रा में पाया जाता है। तो बैलाडीला खान में बहुत ज़्यादा पाया जाता है लौह अयस्क, जहाँ पे जो हेमेटाइट किस्म का होता है, जो high quality, high grade quality होता है लौह अयस्क, वो वहाँ पे पाया जाता है बैलाडीला खान, जो कि छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट है भारत के कौन से दो राज्य हैं जहाँ पे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क से संपन्न, लौह अयस्क से संपन्न है? इसका राइट आंसर है कर्नाटक और उड़ीसा। नेक्स्ट सीमान, झारिया, कुद्रेमुख और सिंहभूमि में से कौन सा लौह अयस्क लौह क्षेत्र है? कुद्रेमुख और सिंहभूमि। कुद्रेमुख और सिंहभूमि दो, दोनों जगह क्या है? लौह अयस्क क्षेत्र है, ठीक है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा लौह पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में लौह अयस्क के प्रकारों में सर्वाधिक भंडार किसका है? हेमेटाइट का है, ठीक है, जो कि छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है। जस्ता से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। एशिया का श्रेष्ठ जस्ता एवं सीसा अयस्क भंडार है भीलवाड़ा जिले के रामपुर अगुचा में, और राजस्थान का लगभग एकाधिकार है जस्ता, वहाँ पर राजस्थान में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, राजस्थान एरिया में, ठीक है। और चांदी से भारत के प्रमुख चांदी उत्पादक राज्य है राजस्थान और कर्नाटक। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट, तांबा। मध्य प्रदेश में तांबा पाया जाता है कहाँ पे? बालाघाट जिला में, बालाघाट जिला में तांबा पाया जाता है और धारवाड़ शिलाओं के रंध्रों में पाया जाता है ज़्यादा। नेक्स्ट वह राज्य जिसमें तांबा सबसे अधिक पाया जाता है राजस्थान में। भारत में तांबा के शीर्ष उत्पादक राज्य है first number Madhya Pradesh, second पर राजस्थान, थर्ड पर झारखंड। भारत में सर्वाधिक निकिल उत्पादन होता है उड़ीसा में सबसे ज़्यादा निकिल उत्पादन होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके अलावा देखिए सही सुमेलित करना है, इसको देखते हैं। तांबा का क्षेत्र और राज्य, चंद्रपुर जो क्षेत्र है महाराष्ट्र में पड़ता है, हसन जो है कर्नाटक और खम्मम तेलंगाना राज्य में, और खेतड़ी जो है राजस्थान की खेतड़ी में पड़ता है, ठीक है। खेतड़ी जो है तांबा उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और राजस्थान छत्तीसगढ़ पीसीएस में क्वेश्चन आया हुआ है, और यह राजस्थान राज्य के राजस्थान राजस्थान राज्य में पड़ता है, ठीक है, राजस्थान राज्य में खेतड़ी। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट, बॉक्साइट जो किसका अयस्क का पहले ही क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बॉक्साइट किसका अयस्क? बॉक्साइट जो है एल्युमिनियम का अयस्क है। बॉक्साइट से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। इसका जो रंग होता है इनकी मात्रा के हिसाब से लोहे की कितना मात्रा उसके आधार पर बॉक्साइट का कलर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए लोहे की मात्रा ज़्यादा हो गया, कम हो गया तो सफ़ेद हो सकता है, गुलाबी हो सकता है, ज़्यादा मात्रा होगी तो लाल भी हो सकता है, तो उसकी मात्रा के हिसाब से डिपेंड करता है। बॉक्साइट के जो दो, दो शीर्षक शीर्ष बॉक्साइट उत्पादक राज्य है उड़ीसा और झारखंड है। इसके अलावा देखते हैं खनन क्षेत्र और खनिज संपदा के विषय में देखते हैं। कालाहांडी जो है बॉक्साइट के लिए उपयुक्त है और जावर क्षेत्र जस्ता और सीसा, कोलार सोना के लिए कर्नाटक का कोलार जिला और मोसाबनी जो है तांबा उत्पादन के लिए बहुत ही फेमस है। इसके अलावा देखते हैं टीन से कुछ क्वेश्चन। भारत में टीन अयस्क का जो प्रमुख भंडार है छत्तीसगढ़ और सबसे अधिक उत्पादन छत्तीसगढ़ में ही होता है। ठीक, अधात्विक में देखते हैं अभ्रक आ गया। अभ्रक भारत में जो अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आंध्र प्रदेश हो गया और अभ्रक संसाधन सर्वाधिक कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। तो बस इतना ही क्वेश्चन देख लीजिए। संगमरमर के विषय में देख लीजिए। सर्वोत्तम किस्म का जो संगमरमर पाया जाता है कहाँ पे? मकराना में। संगमरमर एक है कायांतरित चट्टान और पुनर्विकृत चूना पत्थर। ठीक है, अब देखते हैं ऊर्जा खनिज। ऊर्जा खनिज में कोयला के विषय में देखते हैं। कोयला, कोयला के विषय में देखते हैं कोयला कहाँ पे सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कोयला जो है मुख्यतः हाइड्रोकार्बन से निर्मित होता है और बहुत ही ठोस होता है। ठीक है, हाइड्रोकार्बन से निर्मित होता है और ठोस शिला होता है। कोयला का जो प्रयोग किया जाता है उष्मा के लिए और प्रकाश के लिए, ईंधन के रूप में भी किया जाता है। ठीक है, बिजली उत्पादन के लिए किया जाता है कोयला का। ठीक है, जो कोयला भारत में जो कोयला है दो क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। एक गोंडवाना हो गया, गोंडवाना क्षेत्र हो गया, ठीक है, और गोंडवाना क्षेत्र में जो, जो होता है हाई क्वालिटी का कोयला पाया जाता है। ठीक है, हाई क्वालिटी का। और दूसरा होता है तृतीय कल्प क्षेत्र। ठीक है, इसको देख लेंगे हम लोग। ठीक है, और इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन को जब डिस्कस करेंगे तो उसमें बहुत सारा क्वेश्चन आता है। ठीक है, भारत में कोयला की कुल सिंचित भंडार, कुल सिंचित भंडार की दृष्टि से संपन्न राज्य है। एक अप्रैल 2019 की डेटा के हिसाब से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा झारखंड में कोयला, उसके बाद उड़ीसा, फिर छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश। भारत में कोयले के उत्पादन की दृष्टि से जो सबसे अधिक अच्छा राज्य है कोयले के छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और मध्य प्रदेश, ऐसे करके देख लीजिएगा। भारत में शैल तंत्रों में कोयला जो है डिपॉजिट का प्रमुख स्रोत है, गोंडवाना जो है कोयला डिपॉजिट का प्रमुख स्रोत है। ठीक है, लगभग 90% जो कोयला है गोंडवाना तंत्र में पाया जाता है। ठीक है, भारतीय कोयला का अभिलक्षण है उच्च भस्म और निम्न सल्फर अंश। देखते हैं नेक्स्ट, भारत के शैल समूहों में से गोंडवाना शैलों का सबसे महत्वपूर्ण मानते हैं। तो भारत में 90 परसेंट, भारत का 90 परसेंट जो अधिक कोयला भंडार है गोंडवाना शैल समूह में पाया जाता है। और देखिए, प्राप्त जानकारी की वर्तमान स्थिति और संसाधन परिस्थिति को देखते हुए 30 वर्ष तक भारत निर्भर रहेगा कोककारी कोयला में। कोककारी कोयला में 30 वर्ष तक आत्मनिर्भर रहेगा, किसी और देश पर डिपेंड भारत नहीं रहेगा। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। छोटा नागपुर जो औद्योगिक क्षेत्र का विकास रहा है, छोटा नागपुर ये भी कोयला के लिए बहुत ही फेमस रहा है। और देश में कुल कोयला उत्पादक जो झारखंड की भागीदारी है अठारह दशमलव चार आठ परसेंटेज की भागीदारी है। तो वह राज्य जिसमें नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र पाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। और कोरबा जो है कोयला क्षेत्र है छत्तीसगढ़ में, कोरबा कोयला क्षेत्र है। कोयला और कोयला उत्पादक क्षेत्र और कोयला खदान के विषय में देखते हैं। दामोदर घाटी में जो है कोयला खदान है बराकर, सोन घाटी में है उमरिया, गोदावरी घाटी में सिंगरैनी और महानदी घाटी में है तलचर, वहाँ पे कोयला का खदान है। तलचर जो है कहाँ पाया जाता है? तलचर उड़ीसा राज्य में तलचर पाया जाता है, ये कोयला के खदान है उड़ीसा राज्य में। और भारत के कोयला उत्पादक में छोटा नागपुर का जो योगदान रहा है लगभग पैंसठ परसेंट रहा है। और कोयला क्षेत्र जिसमें कोयला भंडार सर्वाधिक है उसमें झारिया, रानीगंज है। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, जो भी है इसमें याद ही करना पड़ेगा, तो इसमें बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। जो बता रहे हैं, जो लिखा हुआ है वही हम पढ़ रहे हैं, वही आपको भी पढ़ना है, या याद कर लीजिए, कैसे भी कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट है झारिया, जमशेदपुर, रांची और लोहरदागा में से कहाँ पर कोयला के खाने हैं? झरिया झारखंड में। कथन और कारण है, लिग्नाइट जो है निष्कृष्ट कोटि का कोयला है जिसमें कार्बन की मात्रा जो है पैंतीस से लेकर चालीस परसेंटेज है। भारत में झारखंड जो है लिग्नाइट का सर्वप्रथम सर्वप्रथम सर्व या सर्वप्रमुख उत्पादक है। तो दोनों ही कथन, पहला सही है, दूसरा क्या है, गलत है। ठीक है, इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमा कहाँ पर होता है? तमिलनाडु में। और भारत में लिग्नाइट कोयले का सबसे बड़ा क्षेत्र जो है नेवेली तमिलनाडु है। कथन और कारण को देखना, कोयले का अंतर्राज्यीय जो परिवहन है रेलवे द्वारा संपन्न किए जाने वाले परिवहन का प्रमुख घटक है। और बंगाल झारखंड कोयले के खदान पश्चिमोत्तर राज्यों की कोयला आपूर्ति का प्रमुख स्रोत है। दोनों ही कथन क्या है, सही है।
विश्राम, विश्रामपुर जो प्रसिद्ध है कोयला खनन के लिए। नेक्स्ट देखिए कोयला क्षेत्र और राज्य। करणपुरा जो है झारखंड राज्य से संबंधित है, सिंगरैनी तेलंगाना से, नेवेली जो है तमिलनाडु से और कोरबा जो है छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं कोयला के बृहद सुरक्षित भंडार होते हुए भी भारत मिलियन टन कोयले का आयात करता है, क्योंकि भारत के अधिकतर जो है विद्युत संयंत्र कोयले पर आधारित है और उन्हें देश से पर्याप्त मात्रा में कोयले की आंतरिक आपूर्ति नहीं हो पाती है और इस्पात कंपनियों को बड़ी मात्रा में कोक कोयले की आवश्यकता पड़ती है, जिसे क्या करते हैं, आयात करना पड़ता है। नेक्स्ट है भारतीय कोयला उद्योग की समस्याएँ हैं निम्न कोटि का कोयला कोयला और संचलन में बाधा, दूसरा धुलाई संस्थानों की उपयोग क्षमता में कमी और तीसरा जो है कोकिंग कोयला के आयात पर बढ़ती निर्भरता। कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है ऊर्जा उत्पादन में, बिजली उत्पादन में सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है कोयले का प्रयोग, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं गोंडवाना जो युगीन कोयला के भंडार की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है दामोदर नदी घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात, पश्चिम बंगाल, झारखंड एवं पुडुचेरी में से वह क्षेत्र जहाँ पे लिग्नाइट का प्रमुख भंडार नहीं है, इसका राइट आंसर है झारखंड। देखिए तलचर जो है उड़ीसा राज्य में पड़ता है और कौन से नदी के पास में है, महानदी घाटी के पास में। कर्णपुरा जो है झारखंड में पड़ता है, ये कोयला क्षेत्र है, कोयला खदान है और दामोदर घाटी के पास में है। सिंगरौली मध्य प्रदेश में सोन घाटी के पास में है। सिंगरैनी जो है तेलंगाना में गोदावरी घाटी के पास में है। नेक्स्ट देखते हैं कोयला क्षेत्र और राज्य से संबंधित। राजमहल जो है झारखंड में है, सुहागपुर मध्य प्रदेश राज्य में है और विश्रामपुर जो कोयला क्षेत्र है छत्तीसगढ़ राज्य में, रानीगंज कोयला क्षेत्र पश्चिम बंगाल क्षेत्र में है। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला क्षेत्र और उसका स्थिति। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन कोयला क्षेत्र से आया हुआ है, ठीक है। और जो माकुम है, माकुम जो है असम, असम राज्य में है। और गिरिडीह जो है ये भी गिरिडीह झारखंड में, और नामचिक जो है अरुणाचल प्रदेश में, सुहागपुर है मध्य प्रदेश में, कोयला उत्पादक राज्य है, ठीक है। खदान कहाँ कहाँ है, यही सब क्वेश्चन आया हुआ है। अब देखते हैं पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस से रिलेटेड क्वेश्चनों को। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम हमको पता है ये भी कार्बन का यौगिक होता है पेट्रोलियम। और पेट्रोलियम कितना ज़रूरी है आप लोग को बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पेट्रोलियम के विषय में देख लेते हैं कहाँ पे तेल शोधन कारखाना है, इसको भी देख लेते हैं। भारत में सबसे पुराना तेल भंडार या तेल शोधन जो इकाई है कहाँ पे है, डिगबोई असम में है। भारत में पेट्रोलियम का अग्रणी उत्पादक राज्य राजस्थान हो गया। अंकलेश्वर प्रसिद्ध है क्यों? अंकलेश्वर जो है पेट्रोल के भंडार के लिए प्रसिद्ध है अंकलेश्वर।
नेक्स्ट लुनेज पेट्रोल उत्पादक क्षेत्र स्थित है गुजरात में लुनेज। नवग्राम तेल क्षेत्र कहाँ पे स्थित है? गुजरात में है। और इसके अलावा देखते हैं भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआँ जो है खोदा गया है माकुम में। आंध्र प्रदेश में अवस्थित तेल परिशोधनशाला जो है विशाखापट्टनम तेल शोधन केंद्र है। और हल्दिया, डिगबोई, कोयली और मथुरा में से भारत की सबसे पुरानी तेल शोधन इकाई है डिगबोई में। पनागुड़ी जो है प्रसिद्ध है पवन चक्कियों और इसरो रॉकेट इंजन प्लांट के लिए। भारत में सर्वप्रथम जो है तेल ऊर्जा संकट प्रारंभ हुआ है 1970 से 80 के दौरान। नेक्स्ट देखते हैं तेल शोधन राज्य। हल्दिया जो है पश्चिम बंगाल राज्य में है और जामनगर गुजरात राज्य में तेल शोधन है, तेल शोधनशाला है। इसके अलावा देखते हैं कोच्चि जो है केरल में, नुमालीगढ़ जो है ये भी तेल शोधन कारखाना है, आ, तेल शोधन है, ये कहाँ पे है? असम में है। तेल शोधन कारखाना और राज्य तातीपाका जो है आंध्र प्रदेश में है, कोयली जो है गुजरात में, बरौनी जो है बिहार की बहुत ही फेमस है तेल शोधन कारखाना। ठीक है, इसके अलावा हम देखते हैं नेक्स्ट में तेल शोधनशालाएँ और राज्य, इसको आप याद कर लीजिए। नूनमाटी जो है असम में है, मैंगलुरु जो है कर्नाटक में, पानीपत जो है हरियाणा में तेल शोधनशालाएँ हैं। नेक्स्ट है सेम क्वेश्चन, पीना बीना जो है मध्य प्रदेश वहाँ पे स्थापित है बीपीसीएल। टाटी तातीपाका में आंध्र प्रदेश जो है वहाँ पे है, वहाँ पे ओएनजीसी स्थापित है। डिगबोई असम आईओसीएल और कोयाली जो, जो गुजरात में है वहाँ पे भी आईओसीएल स्थापित है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं मंगला भाग्यम शक्ति एवं ऐश्वर्या बाड़मेर सांचोर बेसिन में खोजे गए तेल क्षेत्र वहाँ पे फेमस है। इसके अलावा देखिए fourteen N B N E M P blocks और one J V blocks, two nomination blocks and four C B M blocks जो है संबंधित है पेट्रोलियम अन्वेषण से। हाइड्रोजन विजन 2025 संबंधित है पेट्रोलियम उत्पादन के भंडार से। नेक्स्ट है कोयला, नूनमाटी, हटिया, बरौनी में से कहाँ तेल शोधन कारखाना है? हटिया में है। भारत में तेल अन्वेषण का कार्य किया जाता है ऑयल इंडिया लिमिटेड और ओएनजीसी द्वारा। नेक्स्ट है एचबीजे पाइपलाइन द्वारा प्राकृतिक गैस का परिवहन होता है दक्षिणी बेसिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हजीरा बीजापुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन निर्मित की गई है किसे? गेल द्वारा, gas authority of India limited द्वारा विकसित की गई है। इसके अलावा देखते हैं भारत में अधिकांश जो प्राकृतिक गैस का उत्पादन होता है मुंबई हाई से होता है।
नेक्स्ट का देश का कच्चे तेल की आपूर्ति में रुकावट से पृथक रहने हेतु भारत ने India strategic petroleum reserve limited की स्थापना किया है और वह इस हेतु वह किन स्थानों पर भूमिगत स्टोरेज का निर्माण करेगा? तो विशाखापट्टनम, मंगलुरु और पादुर में निर्माण करेगा। नेक्स्ट, मुंबई हाई तेल जो है सम क्षेत्र जो है मुंबई तट से कितना दूर है? 160 किलोमीटर दूरी पर। नेक्स्ट है के जी डी सिक्स बेसिन में अप्रैल 2009 से लगातार चर्चा में रहा है भारी मात्रा भंडार में गैसों का। अब देखते हैं ऊर्जा, खनिज, कोयला के विषय में तो हम लोग देख लिए हैं, ठीक है, इसको हम लोग देख लिए, इसमें कोई इसमें विविध को भी देख लेते हैं बहुत ही जल्दी से। नेक्स्ट है बेंटोनाइट, क्रोमाइट, कायनाइट, सिलिमेनाइट और में से कौन सा आधिकारिक रूप से नामित प्रमुख खनिज है? क्रोमाइट, कायनाइट और सिलिमेनाइट, ठीक है। सही कथन देखना है, भारत में जो उड़ीसा राज्य है क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत में उड़ीसा मैग्नीज का भी सबसे बड़ा भंडार है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए खनिज और उत्पादन उत्खनन शहर देखना है, इसमें मैग्नीज कर्नाटक में है, चित्रदुर्ग में बहुत ज़्यादा उत्खनन होता है। लौह अयस्क जो है बेल्लारी कर्नाटक में, तांबा भीलवाड़ा राजस्थान में और बॉक्साइट जो है कटनी मध्य प्रदेश में है। कोयला निक्षेप जो है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कहाँ पे? गोंडवाना में। माइका सिटी ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? कोडरमा को कहा जाता है। नेक्स्ट है तांबा, गार्नेट, मैग्नीज और पायराइट में से कायांतरित चट्टानों से संबंध है गार्नेट। नेक्स्ट है देखिए क्वार्ट क्वार्टजाइट जो कायांतरित होता है बलुआ पत्थर से। इंडिया मिनरल बुक्स 2019 के अनुसार अगर बात किया जाए भारत में मैग्नीज का सर्वाधिक भंडार या सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जो राज्य है वो मध्य प्रदेश है। भारत में मैग्नीज उत्पादन के क्रम दिखाना है तो Madhya Pradesh number one, Maharashtra second और उड़ीसा थर्ड नंबर पे है। देखिए सही सुमेलित करना है, लौह अयस्क और लौह अयस्क जो है उड़ीसा क्षेत्र में पाया जाता है, तांबा जो है मध्य प्रदेश, सोना जो है कर्नाटक और अभ्रक जो है आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। नेक्स्ट है सेम क्वेश्चन है, खनिज तेल गुजरात में पाया जाता है, प्रथम स्थान राजस्थान का है, जिप्सम जो है राजस्थान में और बॉक्साइट जो है उड़ीसा राज्य में है। इसके अलावा देखते हैं हेमेटाइट, बॉक्साइट, जिप्सम और लिमोनाइट में से धात्विक खनिज नहीं है, जिप्सम नहीं है। भारत का प्रमुख जिप्सम उत्पादक राज्य राजस्थान है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह उत्पादन जो चूरू, बीकानेर, श्री श्री गंगानगर पट्टी में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है, जो कि पर्यावरण प्रदूषण का कारण। दूसरा है मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने में काम आता है। तीसरा गुणवत्ता पूर्व गुणवत्ता संवर्धन जिसे वैल्यू एडिशन के उपरांत इसका उपयोग जो है स्वास्थ्य तथा निर्माण क्षेत्र सेक्टर में होता है, उसका नाम है जिप्सम। सही सुमेलित करना देखते हैं खनिज कोयला जो है करणपुरा झारखंड में पाया जाता है, स्वर्ण जो है हट्टी कर्नाटक में, अभ्रक जो है नेल्लोर आंध्र प्रदेश में, मैग्नीज जो है भंडारा महाराष्ट्र में पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं सेम, कोयला जो है मकुम असम में पाया जाता है, लौह अयस्क छत्तीसगढ़ में, बॉक्साइट जो है कोरापुट उड़ीसा में, मैग्नीज जो है चित्रदुर्ग मैग्नीज कर्नाटक में पाया जाता है। देखिए नेक्स्ट, लौह अयस्क जो है उड़ीसा में, अभ्रक झारखंड, तांबा जो है झारखंड, खनिज तेल जो है कृष्णा गोदावरी अपतटीय जो क्षेत्र है रवा में वहाँ पाया जाता है। इसके अलावा देखिए सही सुमिलित करना है क्वेश्चन। उड़ीसा राज्य में बादाम पहाड़, छत्तीसगढ़ में डल्ली राजहारा लौह अयस्क क्षेत्र है, कर्नाटक में कुद्रेमुख है, झारखंड में नोआमुंडी है। देखिए तांबा और राखा, तांबा का जो संबंध है राखा से है, अमरकंटक का संबंध बॉक्साइट से, अंकलेश्वर में खनिज तेल पाया जाता है, खेतड़ी में तांबा। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, सही सुमिलित करना है, इसको देख सकते हैं आप। ग्रेफाइट आंध्र प्रदेश में, सीसा जो है जावर राजस्थान क्षेत्र में, लवण जो है डिडवाना राजस्थान में, चांदी जो है बेल्लारी कर्नाटक क्षेत्र में पाया जाता है। इसका देखिए सही क्रम बताना है, तो खेतड़ी, तांबा सोना लोहा कोयले का सही क्रम। देखिए तांबा जो है खेतड़ी में, सोना जो है कोलार में, लोहा जो है कुद्रेमुख में और कोयला जो है झारिया में पाया जाता है। देखिए सोना का जो क्षेत्र है कोलार है, लोहा का कुद्रेमुख है, लौह अयस्क का क्योंझर है और कोयला का कोरबा क्षेत्र है। वह राज्य जिसका क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है, इसका आंसर है उड़ीसा। खनिज क्षेत्र में बताना, जिप्सम जो है जासमर हो गया, तांबा का खो दरीबा, शीशा और जस्ता का रामपुरा अगुचा, इसको देख सकते हैं, इसमें बताने की कोई ज़रूरत है नहीं। ठीक है, इसमें आप देख लीजिएगा कौन सा क्षेत्र किससे संबंधित है। ठीक है, मैं वीडियो को पॉज करके आप देख लीजिए इसमें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में ग्रेनाइट पट्टियाँ तथा स्लेट बनाए जाते हैं ललितपुर, महोबा और बांदा में। भारत में हीरे की खानें कहाँ पे स्थित है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, इसके अलावा देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वह जिला जिसे में हीरा युक्त किम्बरलाइट के बृहत्तम भंडार पाए जाते हैं रायपुर छत्तीसगढ़ में। सोनभद्र जनपद में पाए जाने वाले जो खनिज हैं पायराइट है, डोलामाइट है, एंडोसाइट है, ये सब आ गया। केरल के कई भागों की समुद्र तटीय वायु में बालू में पदार्थ पाए जाते हैं, वो पदार्थ है जिरकॉन, सिल्मेनाइट, इल्मेनाइट, ऐसा करके। ठीक है, इसको देख लीजिए। भारत में मोनोजाइट पाया जाता है उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल इत्यादि में।
यूरेनियम केंद्र देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। मेघालय में दोमाई साहित्य में पाया जाता है, तेलंगाना में लंबापुर में, राजस्थान में रोहेल में और कर्नाटक के गोंगी में पाया जाता है। जादूगुड़ा जो प्रसिद्ध है यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं इसको भी कोयला क्षेत्र, खनिज खनिज क्षेत्र और राजस्थान है, इसको आप देख लीजिए। भारत में सर्वाधिक नमक कहाँ उत्पादन होता है? गुजरात में, ठीक है। कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? चूना पत्थर के लिए, ठीक है, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो इस चैप्टर में बस इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे विद्युत ऊर्जा संबंधित क्वेश्चन को। Thank you so much.